Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number one, find the S P if M P is equal to thirteen hundred and discount is equal to ten percent, and second case is M P is equal to five hundred and discount is fifteen percent. तो यहाँ पर एस पी और M P में क्या रिलेशन होता है, देखिए M P दिया रहता है और Discount आपको फाइंड करना होता है, तो कैसे निकालते हैं S P। तो आपको पहले एक बात समझ लेनी चाहिए, कोई कंफ्यूजन ना हो तो हम यहाँ बता देते हैं आपको। M P, M P में जब Discount करते हैं, जब माइनस करते हैं Discount परसेंट, Discount परसेंट तभी निकलता है क्या S P, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। तो M P में से कुछ घटाते हैं तब जगह निकलता है S P, ठीक है। तो यहाँ पर M P दे चुका है और S P आपको निकालना है। इसका मतलब कि S P निकालने के लिए S P equal to क्या होता है, हम यहाँ समझ चुके हैं यहाँ पर क्या होता है। M P में से जब कुछ माइनस करेंगे, मतलब कि M P में से माइनस करेंगे क्या, M P का Discount परसेंट निकाल करके, मतलब M P का Discount परसेंट अपान हंड्रेड, मतलब Discount परसेंट जो भी दिया रहेगा यहाँ पर रखेंगे, अपन हंड्रेड रखेंगे और इतना कर लेंगे तो हमारा फार्मूला बन जाएगा ऐसे। मतलब कि M P जब कॉमन कर लेते हैं तो मिल जाता है हमारा, यहाँ पे हो जाता है वन, वन माइनस, यहाँ पे खत्म हो गया ये भी, और यहाँ मिल जाता है Discount, Discount परसेंट अपान हंड्रेड, ऐसे मिल जाता है। और इसी को थोड़ा सा अच्छे से लिख देंगे तो मिल जाएगा हमें फार्मूला M P, और यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा आपको hundred minus Discount percent upon hundred. तो ये फार्मूला मिल जाता है S P बराबर। तो आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए यहाँ पर कि यही वाला जो यहाँ पर जो मैंने ये एरो बनाकर किया है ये कॉन्सेप्ट है, तो इसी से सब कुछ निकला है यहाँ पर। तो आप S P निकाल सकते हैं यहाँ पर। तो we have first S P equal to क्या होता है, M P in bracket होता है यहाँ पर hundred minus Discount percent, hundred minus Discount percent whole upon hundred. So यहाँ पर M P कितना होगा, M P आपका थर्टीन हंड्रेड दिया हुआ है फर्स्ट केस में, यहाँ पर रख देंगे तो हंड्रेड माइनस Discount परसेंट कितना है टेन परसेंट, तो यहाँ रख देंगे टेन अपान हंड्रेड। अब यहाँ सॉल्व कर लेते हैं तो मिलेगा आप थर्टीन हंड्रेड इंटू यहाँ माइनस करेंगे मिलेगा नाइन्टी अपान हंड्रेड, दो जीरो कैंसिल हो गया, दो जीरो यहाँ से, थर्टी नाइन जा, थर्टी नाइन जा वन हंड्रेड सेवनटीन होता है, one hundred seventeen and one zero, this much rupees हो गया आपका S P। ओके, अब कर लेते हैं सेकेंड। तो सेकेंड में भी यही फॉर्मूला लगाना है, कोई दिक्कत नहीं है। तो S P बराबर we know that S P बराबर M P in bracket hundred minus Discount percent अपान हंड्रेड। तो यहाँ पे मिलेगा एम पी इक्वल टू है five hundred, five hundred in bracket hundred minus discount कितना है फिफ्टीन परसेंट, यूज करेंगे फिफ्टीन अपान हंड्रेड। सॉल्व करेंगे आपको मिल जाएगा यहाँ पे five hundred multiplied by hundred minus fifteen कितना हो जाएगा एट्टी फाइव अपान हंड्रेड। दो जीरो कैंसिल हो गया यहाँ पर, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव का फाइव होता है एंड फाइव एट जा फोर्टी, फोर्टी का फोर्टी एंड टू फोर्टी टू हो जाएगा, फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़। तो ये आपका है आंसर सेकेंड और ये आंसर है first. Thank you so much for watching, bye.